Tejas Classes में आपका स्वागत है। उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2020 तक बिहार में जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उसमें टोटल 10 से बारह हज़ार के बीच में प्रश्न बनते हैं, वो एग्जैक्टली ग्यारह हज़ार के आसपास होना चाहिए। अभी ये नंबरिंग नहीं है, आप देख रहे हैं मैं खुद से कर रहा हूँ, तो हो सकता है थोड़ा मोड़ा इधर उधर हो, क्योंकि वो एवरेज करके निकाला गया था। चलिए आज उसका हम लोग पार्ट 55 देखेंगे और इसमें हम लोग दो सौ बावन प्रश्न को देखेंगे। ये सीरीज़ अब सिर्फ और सिर्फ तेरह दिन का बचा हुआ है, मतलब अगले दो हफ्ते में ये सीरीज़ कंप्लीट हो जाने वाला है। ठीक है, तो अभी क्या है कि इसको जैसे हम लोग कंप्लीट करेंगे तो एक वीडियो भी आने वाला है कि जो अपकमिंग वैकेंसी है बिहार दरोगा का और Bihar ssc का जो कैसे चलेगा, मतलब क्या उसका आगे का रणनीति क्या होना चाहिए, चैनल हम लोग आपके लिए क्या प्रोवाइड करेंगे। प्रोबेबली एक दो लोग और जुड़ेंगे जो बिहार दरोगा का है या बिहार फॉरेस्टर का है या रेंज ऑफिसर का है उनके लिए, तो वो लोग अब कुछ ना कुछ सेट वो लोग भी लेके आएंगे। चलिए आज का पहला प्रश्न है, न्यूटन के गति के कितने नियम हैं? तो टोटल तीन नियम हैं। अगला प्रश्न है, एक अश्वशक्ति में कितने वाट होते हैं? तो सात सौ छियालीस वाट होते हैं। अगला प्रश्न है, इंद्रधनुष में सबसे बाहर की ओर कौन सा रंग होता है? तो लाल रंग होता है। अगला प्रश्न है, फ़ारेनहाइट तापमापी ऊपरी तथा निचले बिंदु के मध्य कितना अंतराल होता है? तो एक सौ अस्सी। अगला प्रश्न है, पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति कितनी होती है? तो बीस हजार से हर्ट्ज से ज़्यादा। अगला प्रश्न है, रेडियो सक्रियता, सक्रिय पदार्थ भंडारित करने के लिए बने पात्र किससे बने होते हैं? तो लेड से बने होते हैं। अगला प्रश्न है, सिरके में क्या होता है? तो एसिटिक अम्ल होता है। अगला प्रश्न है, हैबर प्रक्रम किसके औद्योगिक उत्पादन हेतु प्रयुक्त होता है? तो अमोनिया के। अगला प्रश्न है, कौन सा अम्ल कांच को घोल सकता है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो हाइड्रोजन है। अगला प्रश्न है, वह पदार्थ जो ठोस के रूप में द्रव अवस्था में द्रव अवस्था से कम घनत्व वाला होता है तो कौन सा होता है? जल। कैसे? तो ठोस अवस्था में बोलेगा तो बर्फ के फॉर्म में होगा। अगला प्रश्न है, और ये क्या है? इसका घनत्व जल से कम होता है। अगला प्रश्न है, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो शैवाल का। अगला प्रश्न है, किनमें कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है? तो विषाणु में कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है। देखिए अभी हम लोग उत्पाद और निरीक्षक का जो BSSC का एग्जाम हुआ था उसका प्रश्न देख रहे हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा देश विश्व का शक्कर का कटोरा कहलाता है? तो क्यूबा। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे बड़ा वन्यजीव अभयारण्य कहाँ है? तो ये आपको देखिए सबसे बड़ा वन्यजीव अभयारण्य आपको बोला है ना, तो ये जंगली गद्दा, ये जो है जंगली गद्दा का ये गुजरात में है, ये बांदीपुर नहीं होगा। अगला प्रश्न है, आयात और निर्यात पर लगने वाला कर कौन सा है? तो सीमा शुल्क है।
अगला प्रश्न है, कोलिमा ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? तो मैक्सिको में है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा समुद्री पुल कहाँ स्थित है? तो चीन में स्थित है। अगला प्रश्न है, वह दर जिस पर भा-, बैंक भारतीय रिजर्व बैंक के को ऋण देता है क्या कहलाती है? तो रिवर्स रेपो रेट। देखिए बैंक, यहाँ पे बैंक बोलने का मतलब है कमर्शियल बैंक और आरबीआई उधर है। अगला प्रश्न है, हरिप्रसाद चौरसिया किसके प्रसिद्ध वादक है? तो बांसुरी के। अगला प्रश्न है, आर के लक्ष्मण क्या है? तो एक प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट हैं। अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो असम है। अगला प्रश्न है, हीराकुंड बांध किस नदी पे है? तो महानदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किसने लिखा है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने। अगला प्रश्न है, ध्यानचंद ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से। अगला प्रश्न है, भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो 1920 ईस्वी में। चलिए, एक कल, अम, हुआ था, एक गलती हुआ था, क्या हुआ था? गलती नहीं, एग्जैक्टली हुआ ये था कि कभी-कभी जब हम चेक कर रहे होते हैं ना, तो उसके दौरान कोई काम आ जाता है, कोई फ़ोन आ जाता है, या, आ, किसी, आ, आप लोगों में से ही किसी का मैसेज आता है तो रिप्लाई करने लगते हैं। उस दौरान क्या होता है ना, कोई अगर दोबारा बैठते हैं तो एक दो प्रश्न ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है, उसके क्रम में जो छूट जाता है ना वो ऐसे ही। और जब यहाँ पे करा रहे होते हैं तो समय का एक पाबंदी होता है, मैं चाहता हूँ कि एक फिक्स टाइम में कर दूँ, इसीलिए यहाँ पे वो उतना क्लिक करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, इतने कम सेकंड में क्लिक करना नहीं पॉसिबल है, ठीक है। तो चलिए अगला प्रश्न है, वो हाँ, वो क्वेश्चंस कौन था? तो मस्तिष्क के लिए तो ईईजी, ईईजी का इस्तेमाल होता है, ठीक है, उसमें मस्तिष्क आंसर में था और ईसीजी जो है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा उपन्यास प्रेमचंद ने लिखा है? तो रंगभूमि। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र की रचना किसने की है? तो चाणक्य, कौटिल्य और विष्णुगुप्त। अगला प्रश्न है, किस भारतीय राज्य की सीमा तिब्बत, नेपाल, भूटान और पश्चिम बंगाल को स्पर्श करती है? तो सिक्किम की। अगला प्रश्न है, वह संख्या जिसे यूरोपीय देश मिलियन कहते हैं कितने के बराबर होता है? तो मिलियन, एक मिलियन कितने के? तो 10 लाख के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, सिली पॉइंट किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। अगला प्रश्न है, स्व-, स्वतत्व, स्वत्व यानी गुणधर्म की न्यायिकता का सिद्धांत किसने दिया था? तो महात्मा गांधी ने। अगला प्रश्न है, रथ यात्रा कहाँ का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो पुरी, उड़ीसा का जगन्नाथ मंदिर है वहाँ पे। अगला प्रश्न है, बांग्लादेश का सृजन कब हुआ था? तो बांग्लादेश का सृजन 1971 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? तो राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं। अगला प्रश्न है, योजना आयोग कैसा निकाय है? तो कार्यकारिणी निकाय। अगला प्रश्न है, हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन कहाँ स्थित है? तो यह रांची में स्थित है। अगला प्रश्न है, भूमिचरों की तीव्रतम स्तनधारी कौन है? तो चीता। अगला प्रश्न है, प्रोजेस्ट्रॉन क्या है? तो प्रोजेस्ट्रॉन क्या है? मादा लिंग हार्मोन है एक। अगला प्रश्न है, थायराइड किस अंग तंत्र का भाग है? तो थायराइड किसका? अंतःस्रावी ग्लैंड है एक। अगला प्रश्न है, सॉल्क टीका किसके लिए होता है? तो किसने? ये पोलियो के लिए। आ, अगला प्रश्न है, कैरोटिनोइड क्या है? तो एक प्रतिजैविक है। अगला प्रश्न है, वनस्पति घी में क्या होता है? तो एकल असंतृप्त वसा होता है। अगला प्रश्न है, मूत्र का पीएच मान क्या है? तो 6.0। अगला प्रश्न है, पाचन तंत्र द्वारा उत्पादित अम्ल कौन सा है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अगला प्रश्न है, स्वस्थ दृष्टि के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? तो विटामिन ए। अगला प्रश्न है, एनआईसी कार्ड क्या करता है? तो पीसीएस को जोड़ता है। अगला प्रश्न है, संगणक की गति किसमें व्यक्त की जाती है? तो गीगाहर्ट्ज। संगणक बोले तो कंप्यूटर। अगला प्रश्न है, डीवीडी में वी का अर्थ क्या है? तो वर्सेटाइल। अगला प्रश्न है, रैम में ए किसके लिए आता है? तो एक्सेस। अगला प्रश्न है, फेसबुक के संस्थापक कौन है? तो फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग। अगला प्रश्न है, बायोडीजल किससे बनता है? तो देखिए, घास आपको ऑप्शन दिख रहा था, लेकिन वनस्पति से बनता है। वनस्पति में बहुत सारे चीज आते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, रबी की फसल की कटाई किस महीने होता है? तो मार्च अप्रैल में होता है। अगला प्रश्न देखिए, हम लोग ESI का जो एग्जाम है 2012 का पेपर देख रहे हैं। अगला प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति आयु कितनी है? तो अगर उच्चतम न्यायालय का है तो सर्वोच्च न्यायालय बोले तो पैंसठ वर्ष, उच्च न्यायालय बोले तो बासठ वर्ष। अगला प्रश्न है, सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रेंच क्रांति का महान योद्धा कौन था? तो नेपोलियन बोनापार्ट। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला प्रश्न है, पंचवर्षीय योजना को स्वीकृति देने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत का सुप्रसिद्ध व्यक्ति पाणिनि कौन था? तो एक व्याकरण शास्त्री। अगला प्रश्न है, किसने भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया? तो अरबों ने। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए कौन सी योग्यता आवश्यक नहीं है? तो लोकसभा का सदस्य होना ये आवश्यक नहीं है। अगला प्रश्न है, देखिए लोकसभा का सदस्य होना आवश्यक नहीं है, लेकिन लोकसभा का सदस्य चुने जाने का उन वो क्षमता रखते हो, ये लिखा गया है एग्जैक्टली। अगला प्रश्न है, सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखी? तो दयानंद सरस्वती के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन के अध्यक्ष गांधी जी थे? तो बेलगांव के, और कल ही इसके बारे में डिटेल बताया था मैं। अगला प्रश्न है, भारत की स्वतंत्रता के लिए आज़ाद हिंद फौज की स्थापना मूलतः किसने प्रस्तुत की? तो रास बिहारी बोस ने। अगला प्रश्न है, एक विशाल सार्वजनिक स्नानागार यानी जिसको ग्रेट बाथ बोलते थे, बोलते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से स्थल से मिला है? तो मोहनजोदड़ो से मिला है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र महासभा का कार्यालय कहाँ है? तो न्यूयॉर्क में है। अगला प्रश्न है, सार्क जिसको दक्षेस भी बोलते हैं की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में।
अगला प्रश्न है, जी फिफ्टीन किसका समूह है? तो विकासशील देशों का। अगला प्रश्न है, दो विशाल भूमि के क्षेत्रों को जोड़ने वाला अत्यंत सकरा भूमि का पट्टा क्या कहलाता है? तो भूसंधि। अगला प्रश्न है, बॉलीवुड फिल्म ब्लैक किसके जीवन से प्रभावित है? तो हेलेन केलर के। अगला प्रश्न है, एकमात्र एशियाई देश जहां से विषुवत रेखा गुजरती है कौन सा है? तो इंडोनेशिया, और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, दीपावली प्रकाश का त्यौहार किनका निर्वाण दिन है? तो किनका? भगवान महावीर का। चलिए अगला प्रश्न है, हुडको H U D C O हुडको क्या है? तो देखिए हुडको क्या, housing and urban development corporation, ठीक है, तो ये है आपका Hindi में गृह एवं शहरी विकास निगम है। शारदा अधिनियम किससे संबंधित है? तो शारदा अधिनियम किससे? बाल विवाह से संबंधित है। अगला प्रश्न है, सात टीलों का शहर यानी सिटी ऑफ सेवन हिल्स किसे कहते हैं? तो रोम को। अगला प्रश्न है, the Indian Institute of Advance Studies कहाँ पर स्थित है? तो शिमला में। अगला प्रश्न है, भारत रत्न प्राप्त करने वाला प्रथम वैज्ञानिक कौन थे? तो सी वी रमन थे। देखिए सी वी रमन पहला वैज्ञानिक भी थे और इनको सबसे पहले भी मिला, तीन लोगों को मिला था, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजा गोपालचारी और सी वी रमन, तीनों को उन्नीस सौ चौवन में मिला था, जिस साल ये स्टार्ट हुआ था। तो अगला प्रश्न है, मेरिल लिंच क्या है? तो एक निवेशी बैंक है। अगला प्रश्न है, हमने इतिहास से यह सीखा है कि हमने इतिहास से कुछ नहीं सीखा, किसने कहा था? तो डब्ल्यू जी एफ हिगल, हिगल कहे थे। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को। अगला प्रश्न है, टेस्ट क्रिकेट के सर्वप्रथम पांच दोहरे शतक लगाने वाले भारतीय कौन है? तो देखिए राहुल द्रविड़ है। अगला प्रश्न है, सू, सूरत शहर किस नदी पर स्थित है? तो सूरत शहर किस पे? तापी नदी पे। अगला प्रश्न है, जापान की करेंसी क्या है? तो जापान की करेंसी का नाम येन है। अगला प्रश्न है, हंड्रेड हंड्रेड ईयर्स वार यानी सौ साल की लड़ाई, हंड्रेड ईयर वार किसका युद्ध श्रृंखला है? तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। अगला प्रश्न है, इजराइल की संसद किस नाम से प्रसिद्ध है? तो निसेट। देख अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो देखिए यहाँ पे मैक्सिको लिखा है ना, मैं बता रहा हूँ कब मैक्सिको होगा और कब बंगाल होगा। तो बंगाल की जो खाड़ी है ना, यानी बे ऑफ बंगाल है, वो विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी है। अगर गल्फ कहीं पे मेंशन होना तब आपको मैक्सिको लगाना है। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम अंग्रेजी समाचार पत्र आरंभ किसने किया था? तो जे ए हिक्की ने। अगला प्रश्न है, नियाग्रा प्रपात कहाँ स्थित है? यूएसए और कनाडा दोनों में से एक ही ऑप्शन रहेगा, कनाडा और यूएसए दोनों हो तो कनाडा को टिक लगाइएगा। अगला प्रश्न है, सूरज के सबसे निकट का ग्रह कौन है? तो बुध है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध रॉक गार्डन किस शहर में स्थित है? तो चंडीगढ़ में।
अभी हम लोग जेई जो बीएसएससी द्वारा आयोजित हुआ था उसका एग्जाम देख रहे हैं। देखिए ये करंट अफेयर्स उस समय का था जो मैं उसको काट दिया हूँ। अगला प्रश्न है, हिग्स कण को प्रायः किससे संदर्भित किया जाता है? तो देवता कण। अगला प्रश्न है, क्रिकेट की दुनिया में किसे द वॉल भी कहा जाता है? तो राहुल द्रविड़ को। अगला प्रश्न है, लोकप्रिय गायक जगजीत सिंह संगीत की किस शैली से जुड़े थे? तो गजल। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रपति चुनाव में किसने पीए संगमा को पराजित किया था? तो कौन? प्रणब मुखर्जी। अगला प्रश्न है, चलिए, हड़प्पा सभ्यता के औजार, हड़प्पा सभ्यता के औजार व हथियार अधिकतर किसके बने होते थे? तो ताम्र, टीन और तथा कांस्य के। अगला प्रश्न है, उपनिषद को वेदांत के रूप में भी जाना जाता है, उनकी संख्या कितनी है? तो 108 है। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंत समय में जैन धर्म जो ग्रहण किया था कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। अगला प्रश्न है, अकबर के शासनकाल में राजा टोडरमल कौन था? तो वित्तीय सलाहकार था। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर किस पर आधारित है? तो शक संवत पर आधारित है। अगला प्रश्न है, सबसे प्राचीन भारतीय भाषा कौन है? तो तमिल है। अगला प्रश्न है, मोहिनीअट्टम किस राज्य का नृत्य है? तो केरल का नृत्य है। अगला प्रश्न है, नवीनतम पुस्तक turning point a journey through challenge के लेखक कौन है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। इनमें इसमें क्या है बेसिकली चीज़ समझिए, 2002 से 2007 तक जो एपीजे अब्दुल कलाम है ना, वो राष्ट्रपति थे, प्रेसिडेंट थे, उनका जर्नी और चैलेंज इसमें लिखा गया है, वो उन्होंने लिखा है। अगला प्रश्न है, पेलेंटियोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो जीवाश्मों का। अगला प्रश्न है, सूती सूती रेशा किससे प्राप्त किया जाता है? तो देखिए कपास के बीज से। अगला प्रश्न है, वयस्क मनुष्य में रक्त निर्माण किसके द्वारा होता है? तो लाल अस्थिमज्जा यानी बोन मैरो। अगला प्रश्न है, सार्वत्रिक ग्राही रक्त समूह कौन सा है? तो ए बी, और अगर दाता बोले तो ओ। अगला प्रश्न है, तंबाकू धूम्रपान करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों है? क्योंकि इसमें निकोटीन होता है। अगला प्रश्न है, थ्री डी फिल्म देखने के लिए प्रयुक्त चश्मे में क्या होता है? तो पोलोराइड होता है। अगला प्रश्न है, डिटर्जेंट किस सिद्धांत पर सतहों की सफाई करते हैं? तो पृष्ठ तनाव। मैं एक चीज़ देख रहा हूँ इस वीडियो का धीरे धीरे थोड़ा सा ये हो रहा है, मैं देख रहा हूँ कि हाँ आ, क्या है कि देखिए ये सब चीज़ है सीखने का, आ, ये वीडियो एग्जैक्टली सीखने का चीज़ है, ठीक है, कि आप आपको सीखना क्या है, आपको पढ़ना क्या है, ये सब चीज़ है। तो शायद यहाँ पे आ, थोड़ा सा इसका रीच कम हुआ है, मुझे नहीं पता क्यों, शायद हो सकता है कोई रीज़न हो, थोड़ा सा कम हुआ है। आ, हाँ, तो वो एक अलग मुद्दा है। तो यही होता है कि अगर आपके पास समय है, अभी लॉकडाउन में कहीं जाना नहीं है, कहीं आना नहीं है, प्रोबेबली मैक्सिमम मार्केट बंद ही होगा आपकी तरफ, मेरे यहाँ भी तो बंद है, आ, आपकी तरफ बिहार में भी पूरा बंद होगा, जैसा मुझे घर से बात होता है और पता चलता है। तो अभी इस समय में आप लोगों को पढ़ना था और 20-25 मिनट का सीरीज में आप 250 क्वेश्चंस को देख रहे हैं, रिवीजन के लिए इससे और बेटर क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये एक चीज़ है। तो चलिए खैर ठीक है, आ, आप लोगों को जैसा लगे वैसा करते रहिए। मेरा काम है पढ़ाना, बहुत सारे लोग बेनिफिट ले रहे हैं, लगभग 600 लोग हैं जो इस वीडियो का बेनिफिट ले रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न है, प्रोटीन किसके बने होते हैं? तो अमीनो अम्ल के। अगला प्रश्न है, यूनिवैक किसका उदाहरण है? तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर का। अगला प्रश्न है, डेसिमल से बाइनरी में संख्या का परिवर्तन करने वाली युक्ति कौन सा है? तो उसको इनकोडर बोलते हैं। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक अधातुवर्ध धातु कौन सी है? तो सबसे अधिक अधातुवर्ध धातु सोना है। अगला प्रश्न है, देखिए अधातुवर्ध क्या होता है ये समझिए। तो अधातुवर्ध वो होता है जिसको पीट के चादर बना सकते हैं। डक्टिलिटी क्या होता है? जिसको तार बना सकते हैं। अगला प्रश्न है, मनुष्य किस संघ का प्राणी है? तो देखिए कॉर्डेटा, पोरीफेरा यहाँ पे था नहीं, कॉर्डेटा का हम लोग हैं। अगला प्रश्न है, मैरी कॉम किस खेल से संबंधित है? तो ये मुक्केबाजी से है। अगला प्रश्न है, कौन सा उपन्यास फिल्म थ्री इडियट के लिए प्रेरणा रही है? तो फाइव पॉइंट्स सम वन। अगला प्रश्न है, कौन सा भारत का सबसे अमीर मंदिर है? तो श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर, ये त्रिवेंद्रम में है। अगला प्रश्न है, अन्ना हजारे का वास्तविक नाम क्या है? तो किशन बाबूराव हजारे। अगला प्रश्न है, सौर प्रणाली में सूरज के साथ और कितने ग्रह होते हैं? तो आठ ग्रह होते हैं। अगला प्रश्न है, कौन से योग गुरु काले धन को भारत वापस लाने की मांग के लिए भूख हड़ताल पर गए थे? बाबा रामदेव। अब इनसे एक ट्वीट करके जरूर पूछिएगा कि कहाँ है वो काला धन। अगला प्रश्न है, भारत के विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो नंदन नीलेकणी। साथ में अगर मैं काला धन का बात करूँ ना तो बढ़ गया है, अपने भारत का जो था वो लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास वो बढ़ भी गया है। अगला प्रश्न है, जैनियों के अनुसार जैन धर्म के संस्थापक कौन है? तो ऋषभदेव। अगला प्रश्न है, सबसे प्राचीन गुरुकुल कौन है? तो तक्षशिला है। अगला प्रश्न है, कौन से मंदिर को कला शिवालय का नाम मिला? तो कला शिवालय का नाम किसे? तो सूर्य मंदिर को मिला। अगला प्रश्न है, बंगाल का प्राचीन नाम क्या था? तो गौड़, गौड़ शासक वहाँ पे शासन करते थे इसीलिए। अगला प्रश्न है, नागर, द्रविड़ और बेसर तीन प्रमुख क्या है? तो भारतीय मंदिरों की वास्तुशैली है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम किसने यह सिद्धांत दिया कि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है? तो किसने? आर्यभट्ट ने दिया था।
अगला प्रश्न है, शेरशाह अच्छी तरह से अपने प्रशासनिक कौशल के लिए प्रसिद्ध है, विशेष रूप से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो भूमि राजस्व प्रणाली के लिए। अगला प्रश्न है, बुलंद दरवाजा जो कि अकबर द्वारा निर्मित है वह किसकी विजय का प्रतीक है? तो गुजरात विजय का, और फतेहपुर सिकरी में इसको बनाया गया है। यहाँ पे एक चीज और आता है, अलाई दरवाजा। तो अलाई दरवाजा दिल्ली में है और अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ये निर्मित है। अगला प्रश्न है, बीबी का मकबरा किसकी मकबरा है? तो देखिए औरंगजेब की पत्नी का मकबरा है, लेकिन औरंगजेब ने इसको नहीं बनवाया था, औरंगजेब का बेटा और शाहजहां का पोता बनवाया था। मुझे नाम उसका ध्यान में नहीं आ रहा है, लेकिन इतना मुझे जरूर याद है। अगला प्रश्न है, भारत आने वाला प्रथम यूरोपीय कौन थे? तो पुर्तगाली थे। अगला प्रश्न है, सती प्रथा को अवैध किसने घोषित किया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में प्रथम भारतीय विश्वविद्यालय कहाँ कहाँ खोला गया था? तो कलकत्ता में। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश सरकार का प्रथम भारतीय सदस्य कौन बना? तो डीबीएन यानी दादा भाई नौरोजी ने। अगला प्रश्न है, किस आंदोलन में वंदे मातरम का नारा अपनाया गया? तो 1905 के बंगाल के विभाजन में। अगला प्रश्न है, लॉर्ड माउंटबेटन वायसराय के रूप में कार्य करने के लिए किस विशिष्ट निर्देश के साथ भारत आया था? तो भारतीय उपमहाद्वीप के किसी क्षेत्र को छोटे-छोटे विरोधी राज्य में विभाजन करने के उद्देश्य से। अगला प्रश्न है, किसने कांग्रेस को कराची अधिवेशन के लिए मौलिक अधिकारों पर 1931 में संकल्प का मसौदा तैयार किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। अगला प्रश्न है, किसे भारत क्रांति की मां के रूप में जाना जाता है? तो मैडम भिकाजी कामा को। अगला प्रश्न है, पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस दिन होती है? तो 4 जुलाई को। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की सतह पर खींचा गया सबसे बड़ा वृत्त कहाँ से गुजरेगा? तो ये भूमध्य रेखा से। मैं कितना बार बोला हूँ कि ये स्पार्क पब्लिकेशन का साथ बहुत लोगों को विश्वास नहीं होता है, तो ये देखिए ये स्पार्क पब्लिकेशन का ही है। अगला प्रश्न है, यदि दो स्थानों के समय में 2 घंटा 20 मिनट का अंतर हो तब उनके देशांतर में कितना अंतर होगा? मैं बोलता हूं क्या, सबसे पहले इसको आप मिनट में कन्वर्ट कर लीजिए। 2 घंटा का हो गया 120 और 20 मिनट का यानी 140 मिनट हो गया, भागा आप 4 से कर दीजिए, आपको 35 मिनट आएगा। चूँकि हम लोग क्या है 5.5 घंटा आगे है, मतलब एक, एक डिग्री का मतलब होता है 4 मिनट आगे होना, तो आप इससे भाग दे दीजिएगा तो निकल जाएगा। अगला प्रश्न है, ध्रुव क्षेत्रों में अति तेज व बर्फीले बर्फीली ठंडी बहने वाली वायु को क्या कहते हैं? तो व्ली ब्लिजार्ड्स बोलते हैं। अगला प्रश्न है, जिन वृक्षों की जड़ें कम गहरी होती है उनका किस जलवायु से संबंध होता है? तो भूमध्य रेखीय जलवायु से। अगला प्रश्न है, कहाँ तापमान साल भर में 10 डिग्री से ऊपर पर वृद्धि नहीं करता है? तो टुंड्रा जलवायु। अगला प्रश्न है, पोर्टाबोनिया किस रेगिस्तान का उदाहरण है? तो मिड मिडले टेट्यूड रेगिस्तान।
अगला प्रश्न है, कौन सा देश विश्व का प्रमुख कोयला उत्पादक देश है? यहाँ पे आप लोगों में थोड़ा सा मैं देखा था सेट में कंफ्यूजन रहता है। अगर विश्व का प्रमुख कोयला उत्पादक देश बोले ना तो चीन है, मैं अभी भी बोल रहा हूँ चीन है, लेकिन अगर स्टोरेज का बात किया जाए ना तब जाके आप लोग यूएसए पे टिक लगाइएगा। अगला प्रश्न है, पवन शक्ति का प्रमुख उपयोग कौन देश करता है? तो हॉलैंड करता है। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो एंडीज है। अगला प्रश्न है, हाँ एंडीज किस आ, कौन नॉर्थ अमेरिका में है या साउथ अमेरिका में है, आप जरूर मुझे कमेंट करके बताइए। अगला प्रश्न है, कौन सा एक सागर बिना तट के है? तो सारगैसो सागर। अगला प्रश्न है, कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? तो कांगो रिवर। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? देखिए अगेन यहाँ पे मैक्सिको दिया है, आप उसको काटिए, बंगाल दीजिए, बंगाल कीजिए, बे ऑफ बंगाल, कहीं अगर गल्फ दिख जाए तो मैक्सिको टिक लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे अधिक लंबी अंतर्देशीय जलमार्ग कौन सा है? तो मिसिसिपी नदी प्रणाली। अगला प्रश्न है, 9 डिग्री चैनल किसको अलग करती है? तो लक्षद्वीप तथा मिनिकॉय को। अगला प्रश्न है, भारत में समुद्र तट को छूने वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो 9 है। अगला प्रश्न है, डीजल रे, डीजल के रेलवे इंजन कहाँ बनाए जाते हैं? तो वाराणसी में। अगला प्रश्न है, साइना नेहवाल किस खेल से जुड़ी हुई है? तो बैडमिंटन से। अगला प्रश्न है, देखिए ये प्रश्न 2012 से अभी तक लगातार आता है और आता रहा है, आगे भी आएगा क्योंकि ये बहुत बेहतरीन खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है, भारत का रेलवे नेटवर्क विश्व में चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क है, इससे इससे बड़े तीन कहाँ कहाँ हैं? तो रूस, यूएसए और कनाडा। अगला प्रश्न है, शक संवत का प्रथम मास कौन सा है? तो चैत्र मास होता है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का विचार सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया था? तो एम एन राय के द्वारा। अगला प्रश्न है, सरकार के संसदीय रूप में राज्य की वास्तविक शक्ति किसमें निहित होती है? मंत्रिपरिषद, जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा हो। देखिए सरकार के संसदीय रूप में राज्य की वास्तविक शक्ति, अगर एक्चुअल हेड की बात करें ना तो प्रधानमंत्री महोदय होते हैं, लेकिन यहाँ ऑप्शन टेढ़ा मेढ़ा था। अगर एक्चुअल सिंबॉलिक हेड का बात किया जाए तो हमारे राष्ट्रपति होते हैं। अगला प्रश्न है, शब्द सोशलिस्ट भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था आर्थिक व राजनीतिक स्थिति में असमानता को समाप्त करने हेतु। अगला प्रश्न है, कौन भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की कार्रवाई चला सकते हैं? तो संसद का कोई भी सदन आर्टिकल 61 के तहत चला सकते हैं। अगला प्रश्न है, कौन राज्यसभा का सदस्य था जब वह पहली बार भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त हुआ? तो कौन? तो इंदिरा गांधी थी। और आपके मनमोहन सिंह भी राज्यसभा से ही आए हैं, लेकिन अपने मोदी जी कहाँ से हैं? ये लोकसभा से हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मावलंकर। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक खाता समिति का अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त होते हैं? तो लोकसभा अध्यक्ष के। अगला प्रश्न है, उच्च न्यायालय के जजों की संख्या कौन निर्धारित करता है? देखिए वहाँ पे अगर पता नहीं राष्ट्रपति क्यों दिया गया है, लेकिन संसद से जो प्रस्ताव पास होता है उसके बाद राष्ट्रपति के पास जाता है, फिर होता है। अगला प्रश्न है, देश में सुरक्षा प्रेस द्वारा मुद्रा नोट की प्रिंटिंग के लिए आवश्यक विशेष कागज कहाँ उत्पादित होता है? तो होशंगाबाद में। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ तिरासी में प्रूडेंशियल विश्व कप जीतने के लिए भारतीय टीम द्वारा पराजित वेस्टइंडीज टीम का कप्तान कौन था? तो क्लाइव लॉयड था। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का कार्यालय कहाँ स्थित है? तो लाउजेन में स्थित है। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में आरंभ प्रथम भारत रत्न सम्मान किसे दिया गया था? तो मैं इससे पहले भी बोला गया हूँ आपको, यहाँ पे डायरेक्ट सिर्फ राधा कृष्णन लिखा गया था, लेकिन तीन लोग थे, राधा कृष्णन, श्री राजा गोपालचारी और सी वी रमन, जिसमें ये आपके प्रथम वैज्ञानिक थे। अगला प्रश्न है, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में वीरता के दो सर्वोच्च पुरस्कार कौन है? तो एक है परमवीर चक्र तथा दूसरा महावीर चक्र। अगला प्रश्न है, वीसी राय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो औषधि के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला प्रश्न है, किस देश में आयकर की दर सर्वाधिक है? तो देखिए पहले उस टाइम जापान था, अभी आपका स्वीडन हो गया है। तो स्वीडन हो गया, कितना पता है कितना कर है? तो 57.19 प्रतिशत। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे बड़ी जनजाति समुदाय कौन सी है? तो भारत की बात की जाए तो गोंड नहीं भील होगा। अगला प्रश्न है, डायनासोर का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? तो मोंटाना को। अगला प्रश्न है, कौन सी गैस सूर्य में प्रमुखतम है? तो हाइड्रोजन गैस। अगला प्रश्न है, समुद्री जल वर्षा के जल की अपेक्षा अधिक खारा होता है, क्यों? क्योंकि नदियां भूमि से लवण लाती है तथा समुद्र में मिला देती है। अगला प्रश्न है, वह तत्व जो प्रकृति में नहीं मिलता परंतु इसे कृत्रिम रूप से बनाया जा सकता है कौन है? तो प्लूटोनियम। अगला प्रश्न है, एड्स का जीवाणु वायरस किसके द्वारा विकास को प्रभावित करता है? तो रक्त में जो टी सेल होता है उसके द्वारा। अगला प्रश्न है, किस विटामिन को हार्मोन माना गया है? तो किसको? तो विटामिन डी को हार्मोन भी माना गया है। अगला प्रश्न है, लाइफलाइन एक्सप्रेस क्या है? तो भारत में रेल परिचालन पर विश्व का प्रथम चिकित्सालय। अगला प्रश्न है, सिल सेलिने सेलिने एक चंद्र ऑर्बिटर मिशन अभियान किस देश का है? तो यह जापान का है। अगला प्रश्न है, सीमेंट का एक सर्वप्रमुख अवयव क्या है? चूना पत्थर और या लाइमस्टोन, दोनों था आपके ऑप्शन में, देख लीजिएगा इसको। ये मुझे गलती से अभी ध्यान में आ रहा है, इसको मैं चेक नहीं कर पाया था, ठीक है, अभी मुझे ध्यान में आ रहा है। अगला प्रश्न है, कौन सा अंग वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बना देता है? तो यकृत। अगला प्रश्न है, कुत्ते के काटने से कौन सा रोग हो सकता है? तो रेबीज।
अगला प्रश्न है, आंख की पुतली आई बॉल के संकुचन के कारण एक दूरदृष्टि वाली आंख देख सकती है केवल क्या दूर की वस्तुएं जिसे उत्तल लेंस का उपयोग करते हुए ठीक कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, कौन सा एक पदार्थ गर्म करने पर सर्वाधिक फैलता है? तो एयर, वायु फैलता है सर्वाधिक। देखिए अभी हम लोग बिहार पुलिस का जो एग्जाम हुआ था उसको देख रहे हैं, इसमें थोड़ा सा ये पेज में थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्यों की नियुक्ति कौन करते हैं? लेकिन हाँ पढ़ा जाएगा, अगर आप चाहेंगे कोशिश करेंगे तो पढ़ा जाएगा। तो राज्य के विधानसभाओं के सदस्य करते हैं। अगला प्रश्न है, दक्षेस यानी सार्क की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है? तो आठ है। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने कौन सी पत्रिका शुरू किया था? तो हरिजन। अगला प्रश्न है, भारत में भूदान व ग्रामदान आंदोलन किसने आरंभ किया था? तो आचार्य विनोबा भावे ने। अगला प्रश्न है, राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति महोदय करते हैं। अगला प्रश्न है, किस देश में प्रत्यक्ष लोकतंत्र स्थापित है? तो अपना प्यारा भारत। अगला प्रश्न है, भारत में संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? तो जयप्रकाश नारायण ने। अगला प्रश्न है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई थी। अगला प्रश्न है, और आज जब उस समय कोई वोट नहीं देता था, सोचिए आज क्या है, आज सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर कर आई है। इसीलिए कहा जाता है आप मेहनत लगातार कीजिए, आपको सफ-, सफलता एक न एक दिन जरूर मिलेगा, और वो सफलता ऐसा होगा ना, लैंडस्लाइड विक्ट्री होगा आपके लिए। इसीलिए आप लोग मेहनत कीजिए बस। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में पदार्पण कब हुआ? तो सोलह सौ ईस्वी में। अगला प्रश्न है, सूफी किस रूप से जाने जाते हैं? तो मुस्लिम संत के रूप में। अगला प्रश्न है, सिद्धार्थ ने किस धर्म की स्थापना की? तो बौद्ध धर्म की। अगला प्रश्न है, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की? एनी बेसेंट नहीं, एच वालावात्स्की। अगला प्रश्न है, किस घटना को द्वितीय विश्व युद्ध का ड्रेस रिहर्सल कहा जाता है? तो स्पेन का गृह युद्ध को। अगला प्रश्न है, स्वराज पार्टी का प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ? तो इलाहाबाद में। अगला प्रश्न है, किस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन का नारा दिया? तो खिलाफत आंदोलन के दौरान। अगला प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो 1930 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, ईश्वरचंद विद्यासागर ने किस क्षेत्र में सहयोग दिया? तो किसमें? बाल विवाह को रोकने में। अगला प्रश्न है, किनका उपनाम सीमांत गांधी था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान का। अगला प्रश्न है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को। देखिए अब ठीक हो गया पीडीएफ। अगला प्रश्न है, कौन सा उपकरण वायुदाब मापने हेतु प्रयुक्त होता है? तो कौन सा? बैरोमीटर। अगला प्रश्न है, कौन सी वायुमंडलीय परत जो सूर्य के पराबैंगनी विकिरणों से हमारी रक्षा करती है? तो कौन? ओजोन मंडल। अगला प्रश्न है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पे है? तो नर्मदा नदी पर है। अगला प्रश्न है, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की प्रतिशत मात्रा कितनी है? तो 0.03। अगला प्रश्न है, प्रति विषुवतीय धाराओं का प्रवाह दिशा कितनी होती है? तो पश्चिम से पूरब। अगला प्रश्न है, समान दाब वाले स्थानों से गुजरने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती है? तो उत्पादक नहीं, आइसोबार। अगला प्रश्न है, आर्द्रता आर्द्रता प्रदर्शन की विधि जिसमें आर्द्रता को प्रतिशत में प्रदर्शित किया जाता है वह क्या है? तो सापेक्षिक आर्द्रता। अगला प्रश्न है, भारत में अभियुक्त को दी गई फांसी की सजा को कौन निरस्त कर सकता है? तो राष्ट्रपति महोदय। अगला प्रश्न है, भारत की स्वतंत्रता के बाद पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन बना था? तो चक्रवर्ती राजगोपालचारी। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम। अगला प्रश्न है, सांप्रदायिकता का अर्थ क्या है? तो धर्म के आधार पर सामाजिक विभाजन। अगला प्रश्न है, कौन सा प्रदेश कौन सा प्रदेश है जो फल कृषि के लिए प्रसिद्ध है? तो भूमध्य सागरीय प्रदेश। अगला प्रश्न है, पंचशील का प्रतिपादन किस वर्ष में हुआ? तो उन्नीस सौ चौवन में। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 मार्च को। अगला प्रश्न है, भारतीय रुपया का नया प्रतीक चिन्ह किसने तैयार किया? तो डॉक्टर डी उदय कुमार। अगला प्रश्न है, फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? तो फूलों की घाटी उत्तराखंड में स्थित है। अगला प्रश्न है, अमजद अली खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो सरोद से। अगला प्रश्न है, रेड क्रॉस संस्था के संस्थापक कौन थे? तो जीन हेनरी ड्यूनेंट। अगला प्रश्न है, फल के रस खमीरीकरण के दौरान कौन सी गैस पैदा होती है? तो CO2। अगला प्रश्न है, मरुद्भिदी अनुकूलन में पत्तियां किस रूप से रूपांतरित हो, हो जाती है? तो शूल में। अगला प्रश्न है, शीत निष्क्रियता किसमें पाई जाती है? तो पाइमेट्स में। अगला प्रश्न है, फेफड़ों का पृष्ठ क्षेत्रफल कैसे बढ़ जाता है? तो रक्त वाहिनियों द्वारा। अगला प्रश्न है, किस प्रकार की कोशिका विभाजन में गुणसूत्रों के जोड़ बनते हैं? तो अर्धसूत्री। अगला प्रश्न है, गुआनिन और साइटोसिन किनके द्वारा जुड़े रहते हैं? तो तीन हाइड्रोजन बंध के द्वारा। अगला प्रश्न है, मेढक का टेडपोल किस रूप में अनुकूलित होता है? तो एमोनोटेलिक। अगला प्रश्न है, एक अवतल लेंस के सामने एक वस्तु रखी जाएगी तो कैसा प्रतिबिंब बनेगा? सीधा बनेगा। अगला प्रश्न है, जब ध्वनि तरंगे चलती है तो ये अपना साथ क्या ले जाती है? ऊर्जा। अगला प्रश्न है, रॉकेट के किस सिद्धांत पर रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। अगला प्रश्न है, किसी लेंस की क्षमता 0.5 डी है तो क्या है? यह एक उत्तल लेंस है जिसकी फोकस दूरी दो मीटर है। मैं बताया हूँ इसको कैसे निकालना, बहुत सारे टेस्ट में बताया हूँ। अगला प्रश्न है, विलयन का सांद्रण व्यक्त करने की कौन सी इकाई ताप के प्रभाव से प्रभावित नहीं होती? तो मोललता। अगला प्रश्न है, एल्काइंस का समान सूत्र क्या है? तो C N H two N minus two. अगला प्रश्न है, द्रव क्या होता है? तो द्रव क्या होता है? नियत आयतन, नियत आकार एवं असंकोचन। अगला प्रश्न है, पेट्रोलियम के प्रभावी आसवन द्वारा कौन पदार्थ एक पर एक निकलते हैं? तो नेफ्था, डीजल ऑयल और केरोसिन। अगला प्रश्न है, बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र कब बना? तो उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में।
अगला प्रश्न है, नगर निगम के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो महापौर। अगला प्रश्न है, संविधान में कितने वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई है? तो 6 से 14 वर्ष। अगला प्रश्न है, वास्को डी गामा कहाँ का यात्री था? तो यह पुर्तगाल का यात्री था। अगला प्रश्न है, प्रागैतिहासिक काल का क्या अर्थ है? तो वह समय जिसका कोई ऐतिहासिक लिखित ब्यौरा ना हो। तो आज हम लोग इतना देखे हैं दो सौ बावन प्रश्न को। क्या है कि अब जो बचा है दो हफ्ते का शेड्यूल बचा है, ठीक है, तो आप लोग मन से पढ़िए। एग्ज़ाम अक्टूबर में होना है, चूँकि बिहार एस टी टी का एग्ज़ाम शेड्यूल हो चुका है, दरोगा भी आ गया, तो अब सारा एग्ज़ाम होना है। और मे बी अगले साल तक जो भी है वो सब चीज़ टाइम पे होने लगेगा। और जिनको BPSC या बिहार दरोगा का तैयारी करना है ना, मैं उनके लिए धीरे धीरे करके, चूँकि मैं सिंगल हूँ, जॉब में हूँ, बहुत सारा चीज़ है, परेशानी है, तो क्या है कि मैं धीरे धीरे करके उनको प्रैक्टिस सेट हमेशा मैं लेके आऊँगा, ठीक है। प्रैक्टिस सेट हमेशा रहेगा, बिहार दरोगा का शुरू से प्रैक्टिस होगा, लगभग 200-300 प्रैक्टिस सेट मैं कराऊंगा। उसके बाद सारे पब्लिकेशन का मैं आपको करा दूंगा, उसके बाद एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी कराया जाएगा। उसके साथ में आपको पता है क्या कराएंगे, जितने भी टॉपिक है ना जहाँ से आपको समस्या होता है, शायद उस आप एक बार देखिएगा, मैं नहीं बोल रहा हूँ कुछ अपना ये नहीं कर रहा, लेकिन आप एक बार ज़रूर देखिएगा जो स्टार्ट होगा सब्जेक्ट वाइज उसको ज़रूर देखिएगा। आपके सारे परेशानी, आप जहाँ भी परेशान होते थे ना, सब चीज़ खत्म हो जाएगा, उसके बाद वो सब चीज़ बचेगा नहीं। चलिए इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, कल सुबह के वीडियो में 15 अगस्त, ठीक है। आप सब अच्छे से मनाइए, घर में है तो कहीं जाने का ज़रूरत नहीं है। आ, आप लोग देखिए, ये सब भावना आपके दिल में होना चाहिए, बहुत सारा चीज़ दिखाने के लिए नहीं होता, दिल से प्यार करते हैं तो आपको कोरोना में ख्याल रखना है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है।